नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल, क्या देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में आपको यहां पर लियर फीड का इस्तेमाल करना चाहिए? हाँ दोस्तों, यह फिलहाल का है सबसे बड़ा सवाल, क्या देसी मुर्गियों के लिए फीड के तौर पर लियर फीड का यहां पर इस्तेमाल करना चाहिए? यह सवाल आपके मन का है, यह सवाल मेरे मन का है। आज भारतवर्ष का सामान्य मुर्गी पालक भाई यहां पर पूछ रहा है, क्या देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियों के लिए फीड के तौर पर यहां पर लियर फीड का इस्तेमाल करना चाहिए? इस सवाल का सटीक जवाब प्राप्त करने के लिए यह वीडियो आप शुरुआत से लेकर यहां पर अंत तक देख लीजिए। वीडियो देखते हुए यदि आपको पसंद आ जाए तो जरूर इस वीडियो को यहां पर एक लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक इस वीडियो को पहुंचाने के लिए इस वीडियो को यहां पर जरूर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal व्हाट्सएप number, व्हाट्सएप group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए जरूर यहां पर लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से यहां पर हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं, दोस्तों आप सभी को तो मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक आप सभी को मैं अपना ही मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यहां पर मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको यहां पर समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी, और इसीलिए आप देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय को चुनना चाहते हैं। और बहुत सारे बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग, विकलांग व्यक्ति और वयस्क आबादी के सदस्यों ने यहां पर देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय को चुन भी लिया है।
ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों आपने एक नाम सुना होगा, लियर फीड। हाँ दोस्तों, मुर्गी पालन में लियर फीड बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। जो अंडों वाली मुर्गियां होती है उनका अंडों का उत्पादन बढ़ाने के लिए लियर फीड का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे में कमेंट सेक्शन में एक सवाल आया, सर जी क्या देसी मुर्गियों के लिए लियर फीड का इस्तेमाल करना जरूरी है या फिर नहीं? इसी सवाल का जवाब आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको देना, देने वाला हूं। लेकिन उससे पहले आप सभी से यहां पर एक गुजारिश है कि मैं इसका जवाब तो दूंगा, लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए सबसे बड़ी खुशखबर लेकर आया हूं कि हमने इंडियन मुर्गी पालन के नाम से यहां पर एक व्हाट्सएप ग्रुप ओपन कर दिया है। इस व्हाट्सएप ग्रुप में आप मुफ्त में जुड़ सकते हो। जुड़ने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, उस लिंक को टच कर दीजिए और उसके बाद अपने आप मुफ्त में आप हमारे साथ यहां पर जुड़ जाओगे। और साथ ही साथ में दोस्तों हमने ऑनलाइन ट्रेनिंग सेशन शुरू कर दिया है। भारतवर्ष का कोई भी मुर्गी पालक भाई अब हमसे जुड़कर उत्पादन से लेकर बिक्री तक ज्ञान प्राप्त करके इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा अर्जित कर सकता है। क्या आपको भी देसी मुर्गी पालन करना है तो उसके लिए उचित मार्गदर्शन की आवश्यकता है, तभी आपको लाखों का मुनाफा यहां पर प्राप्त होगा। और उचित मार्गदर्शन प्राप्त करने के लिए तुरंत संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर, आठ चार दो एक आठ दो छह दो छह दो। इस नंबर पर कॉल करने के बाद आपकी बातचीत मेरे साथ यानी उदय सर के साथ होगी, जहां पर मैं समझाऊंगा कि ट्रेनिंग सेशन में हम किस प्रकार से फीड का खर्चा घटाते हैं, हम किस प्रकार से यहां पर जो है दोस्तों बीमारी आने से पहले आने के बाद आपको नॉलेज प्रदान करते हैं, हम किस प्रकार के हैचरी का इस्तेमाल करने का आपको सुझाव देते हैं, यानी उत्पादन से लेकर मार्केटिंग तक आपको पूरी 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 जानकारी यहां पर दी जाती है। लेकिन फिर हमसे आप किस प्रकार से जुड़ सकते हो, तो आसान है तरीका दोस्तों, चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर कर दीजिए कॉल। वहां पर संपर्क होने के बाद मैं मेरा फोन पे गूगल पे नंबर जो बयासी पैंसठ जीरो अट्ठासी चार सौ साठ है वो दूंगा, जहां पर पांच सौ रुपए के मासिक शुल्क पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। यानी कि आप पांच सौ रुपए भेजकर एक स्क्रीनशॉट भेज दोगे तो तुरंत आपकी और मेरी चर्चा शुरू होकर लाखों का मुनाफा प्राप्त करने के लिए उचित मार्गदर्शन मिलना शुरू हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, ये बातें तो हो गई, लेकिन क्या लियर फीड का इस्तेमाल मुर्गी पालन के व्यवसाय में करना चाहिए? तो दोस्तों अमूमन जो मुर्गी अंडों पर की होती है उनके लिए लियर फीड का इस्तेमाल तो किया जाता है, लेकिन देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में क्या लियर फीड का इस्तेमाल करना चाहिए? तो देखिए दोस्तों, आपको सीधा सीधा बताता हूं कि देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में लेयर फीड का इस्तेमाल सौ प्रतिशत करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? जो हम फीड देते हैं मकाई, जवार, गेहूं, बाजरा, चावल, इनमें जो घटक होते हैं, कंटेंट होता है दोस्तों, वो सिर्फ भूख एडजस्ट कर सकता है, वो सिर्फ एनर्जी दे सकता है, लेकिन अंडों का उत्पादन बढ़ाने के लिए मुर्गियों के शरीर में अंडा तैयार करने वाला कच्चा माल चाहिए होता है, जैसे कि कैल्शियम, जैसे कि फास्फोरस, जैसे कि लोहा, जैसे कि विटामिन डी।
और ये सभी तत्व मौजूदा परिस्थितियों में लियर फीड में मौजूद होते हैं, इसीलिए देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में हमें सौ प्रतिशत लियर फीड का यहाँ पर इस्तेमाल करना चाहिए। फिर कितना करना चाहिए? तो देसी मुर्गियों के लिए लेयर फीड का इस्तेमाल कम से कम 10 ग्राम और ज्यादा से ज्यादा 15 ग्राम, इतना यदि आप करोगे तो मुझे लगता है आपके फार्म पर अंडों का प्रोडक्शन 30 प्रतिशत बढ़ जाएगा। आपकी मुर्गी सेहतमंद होगी, तंदुरुस्त होगी और बीमारियों के खिलाफ लड़ने की क्षमता भी उसकी बढ़ जाएगी। इसका मतलब है कि आप देसी मुर्गियों में लेयर फीड का इस्तेमाल करना चाहिए तो देसी मुर्गियों में लेयर फीड का इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं। हर मुर्गी को हर दिन यहां पर आपको देना है दोस्तों 10 से लेके 15 ग्राम, कम से कम 10 ग्राम और ज्यादा से ज्यादा 15 ग्राम। इतना लेयर फीड दोगे तो मुझे लगता है अंडों का प्रोडक्शन भी बढ़ेगा और आपका खर्चा भी ज्यादा नहीं बढ़ेगा। तो ऐसी छोटी-छोटी जानकारी मैं मेरे ऑनलाइन सेशन में देता हूं, जहां पर आप भी जुड़कर यहां पर जो है दोस्तों उचित मार्गदर्शन पाकर लाखों का मुनाफा एकत्रित कर सकते हो। क्या आपको मेरे साथ जुड़ना है? क्या आपको लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है? क्या करियर के ऑप्शन के तौर पर आप देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय को चुनना चाहते हैं? अगर हाँ तो दोस्तों तुरंत संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। केवल पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर यह सभी सुविधाएं आपको यहाँ पर मैं खुद प्रदान करूंगा। और पाँच सौ रुपये का मासिक शुल्क कहाँ पर भेजना है तो चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर कॉल करने के बाद मैं मेरा फ़ोन पे गूगल पे नंबर बयासी पैंसठ जीरो अट्ठासी चार से चार सौ साठ आपको दूंगा। उस पर आप पेमेंट भेजकर एक स्क्रीनशॉट भेजिए। उसके बाद हमारा जब काम शुरू होगा तो दुनिया की कोई भी ताकत इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से हमें वंचित नहीं कर पाएगी। और साथ ही में हमने इंडियन मुर्गी पालन के नाम से एक व्हाट्सएप ग्रुप ओपन कर दिया है। इस व्हाट्सएप ग्रुप के साथ साथ आप मुफ्त में जुड़ सकते हो। जुड़ने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, उसे टच करके आप जुड़ जाइए ताकि आप सभी जुड़ने के बाद इकट्ठा वहां पर चर्चा भी कर पाए। तो दोस्तों यह था पूरा वीडियो कि देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में लेयर फीड का इस्तेमाल करना चाहिए या फिर नहीं। तो देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियों के लिए फीड के तौर पर आपको लेयर फीड का इस्तेमाल करना चाहिए, वह भी कितना, 10 ग्राम कम से कम, 15 ग्राम ज़्यादा से ज़्यादा। इतना इस्तेमाल करोगे तो अंडों का उत्पादन बढ़ेगा और दिन दुगनी रात चौगुनी आपकी यहाँ पर प्रोग्रेस हो जाएगी। आज का यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑल कर दीजिए। लेकिन आपको शेयर करना है तो एक काम करना है, personal WhatsApp number, व्हाट्सएप group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करके लिंक शेयर करनी है। और किसान भाई और मुर्गी पालक भाई आपका सब्सक्राइब रहा होगा तो आपसे विनती करता हूं कि इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए, वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटे आएंगे, इस घंटे को टच करते ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको यहाँ पर समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।